नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technology Keeda चैनल के अंदर। और इस वीडियो में मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं ब्लेजर का नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल। यानी कि अगर हम लोगों के पास एक ड्रॉप डाउन लिस्ट है जो कि ब्लेजर के अंदर InputSelect List के नाम से जानी जाती है, आप लोगों को भी पता है, लास्ट वीडियो ट्यूटोरियल इसी पे था। तो देखिए यहाँ पर एडिट फॉर्म के अंदर इनहेरिट्स जो है वो सेलेक्ट लिस्ट बेस पेज है ही आप लोगों का, आप लोगों को पता है। इसमें आप लोगों के पास लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ हैं और सबसे पहले जो रेजर पेज है उसमें ये चेक किया गया है कि एम्प्लॉय नल नहीं है। ये देखिए एम्प्लॉयज़ जो है वो लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ है, हमारे पास एक प्रॉपर्टी है लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ टाइप की, और यहाँ पर ऑन इनिशियलाइज एसिंक मेथड के अंदर हमने एम्प्लॉयज़ जो है वो फिल कर रखे हैं। लेकिन सबसे पहले जो है employees is not equals to null जो है वो चेक होगा, याद रखना। आ, उसके बाद में दोबारा से एम्प्लॉयज़ जो हैं वो लोड होते हैं। तो लाइफ साइकिल के अकॉर्डिंग ऐसा ही होता है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं चलता। अगर आप लोग ये वैल्यू नहीं लिखते हैं employees is not equals to null, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आप लोगों के पास आएगा एरर। तो आप लोगों को लिखना जरूरी है employees is not equals to null. उसके बाद में आप लोगों के पास है एडिट फॉर्म। एडिट फॉर्म में मॉडल जो है वो एम्प्लॉयज़ है आप लोगों के पास है, ठीक है। और इसके बाद में आप लोगों के पास है InputSelect, जिससे आप लोगों की ड्रॉप डाउन लिस्ट बनती है। आईडी आप लोग कुछ भी दे सकते हैं जो यूनिक हो। और बाइंड वैल्यू ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज का टॉपिक यही है कि जो Default Value होती है वो कैसे हम लोग प्रदर्शित करें ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर। तो ये जो सिलेक्टेड वैल्यू है ये क्या है एक्चुअली में? सिलेक्टेड वैल्यू आप लोगों की एक प्रॉपर्टी है जो आप लोगों को बनानी है स्ट्रिंग टाइप की, और उसमें आप लोगों ने इनिशियलाइज कर दिया ज़ीरो। आप लोगों ने ज़ीरो इनिशियलाइज किया और आप लोगों ने देखिए ऑप्शन के अंदर यही डाल रखा है ज़ीरो के अंदर सेलेक्ट एम्प्लॉई, ठीक है। तो देखिए ज़ीरो डाला तो यहाँ पर ऑप्शन और वैल्यू इक्वल्स टू ज़ीरो है, वही ज़ीरो आप लोगों का सेलेक्ट होगा और सेलेक्ट एम्प्लॉई आप लोगों ने इसमें लिखा। उसके बाद में आप लोगों ने डाला for each loop variable item in employees, one by one जो है आप लोगों ने उनको बाइंड किया ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर, और आइटम डॉट I D जो है वो आप लोगों ने उसे क्या कर दिया as a item dot I D तो हो गया उसका वैल्यू, और जो टेक्स्ट फील्ड थी यानी कि नेम जो फील्ड थी वो आप लोगों की हो जाएगी उसका टेक्स्ट। तो इस प्रकार ये बाइंड हो जाएगी और यहाँ पर जो Default Value है हमारी वो जीरो सेलेक्ट हो जाएगी, वैल्यू जीरो सेलेक्ट हो जाएगी और उसमें लिखा हुआ जो टेक्स्ट है वो हो जाएगा सेलेक्ट एम्प्लॉय। तो बहुत बार जो है वो क्वेश्चन पूछा गया है, स्टैक ओवरफ्लो पे भी क्वेश्चन पूछा गया है कि हम लोग ब्लेजर के अंदर Default Value जो है वो कैसे सेट करें, ब्लेजर के अंदर सॉरी ड्रॉप डाउन लिस्ट की ब्लेजर के अंदर कैसे सेट करें। तो इस वीडियो में मैंने यही बताने की आप लोगों को कोशिश की है। I think आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगा क्योंकि बहुत सारे लोगों को हेल्प की ज़रूरत होती है और डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस हैं ब्लेजर के अंदर, A S P dot net core के अंदर, वो आप लोग मुझे कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। तो ये ज़्यादा बेहतरीन रहेगा अगर आप लोग पूछेंगे तो।
और मैं उन्हीं पर वीडियो जो है बनाना भी पसंद करूँगा कि अगर आप लोग जो भी क्वेश्चन मुझसे पूछते हैं तो। तो ये यहाँ पर देखिए सेलेक्ट एम्प्लॉइज़ यहाँ पर लिखी हुई है और जैसे ही मैं इसको ड्रॉप करता हूँ तो आप लोगों के वैल्यूज़ जो हैं वो वन बाई वन राहुल है वगैरह वगैरह जो नेम्स हैं वो डिस्प्ले हो जाएंगे। हम अब अब हम लोग इसका सोर्स पेज देखते हैं कि हमारी जो Default value है वो ज़ीरो जो है वो सबसे पहले सेट होती है या नहीं होती है। I think आप लोगों का जो टेक्स्ट विजुअलाइजेशन है वो जूम नहीं है, तो हम लोग जूम करके देख लेते हैं कि ये ज़ीरो है या जो वैल्यू है वो सीक्वेंशियली आ रही है या नहीं आ रही है। तो जूम कर लीजिए, ओके। अब देखिए यहाँ पर देखिए ऑप्शन वैल्यू ज़ीरो आ रही है सेलेक्ट एम्प्लॉय, क्योंकि हमेशा जो भी डेवलपर है ध्यान रखिए जो सोर्स कोड है वो आप लोगों को देखना होगा कि एक्चुअल में सोर्स कोड क्या बन रहा है किसी भी फाइल का, ठीक है। ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि एच टी एम एल के अंदर सोर्स कोड पे फोकस करना आप लोगों की जो है अहम जो है फोकस आप लोगों का रहना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए option value item ID item name लिखा हुआ है, सेलेक्टेड वैल्यू यहाँ पर बाइंड वैल्यू के अंदर आप लोगों को लिखनी है और सेलेक्टेड वैल्यू के अंदर आप लोगों ने ज़ीरो यहाँ पर पुट किया है, option value equals to zero वहाँ पर डाली है। तो I think आप लोगों को मज़ा आया होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।